Adab Hyderabad.
आदाब नाजरीन, दूरदर्शन यादगिरी चैनल के खुसूसी प्रोग्राम Adab Hyderabad के तहत एक मुलाकात प्रोग्राम में आप सभी नाजरीन का हम इस्तकबाल करते हैं। नाजरीन, मिज़ाह ज़िंदगी का लाजमी जुज़ बन चुका है। लाफ्टर यानी क़हक़हे मशीनी अंदाज़ की ज़िंदगी में एक तवानाई बख्शते हैं। ऐसे में लाफ्टर शो की अहमियत बढ़ जाती है। हम बात करेंगे the great Indian laughter challenge season one की, जहां हिंदुस्तान भर से 50 कॉमेडियंस को मुंतखब किया गया है। और ख़ास बात यह थी कि हैदराबाद से 10 कॉमेडियंस मौजूद थे, इस शो की हिस्सा बने थे, जिसमें टॉप 10 में 3 कॉमेडियन हैदराबाद ही से थे, जिनमें कादर शरीफ, हबीब खदीर और तीसरे थे सैयद Shabuddin, जो लाफ्टर चैंपियन बने और मुख्तलिफ़ मुकामात पर इन्होंने काफ़ी धूम मचाया, दुनिया भर में लोग काफ़ी पसंद करें। तो नाजरीन, हम आपको बता दें कि आज हमारे साथ मौजूद हैं लाफ्टर चैंपियन सैयद Shabuddin साहब। Shabuddin साहब, आपका हम बहुत बहुत खैर मकदम करते हैं इस प्रोग्राम में।
सबसे पहले तो मैं दूरदर्शन यादगिरी के जो भी यूनिट है करता धरता है और दूरदर्शन यादगिरी के जो देखने वाले नाजरीन हैं उन सबको सलाम करता हूँ और सभी यूनिट को यादगिरी चैनल जो दूरदर्शन है वो सारे यूनिट को बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने मुझे आज यहाँ पर आपके दर आपसे आपके दूबदू यानी आपसे गुफ्तगू के लिए आपको कुछ सुनने सुनाने के लिए यहाँ पर मदऊ किया है, बुलाया गया है। तो बाकी सब तो आप सुना चुके हैं कि the great Indian laughter challenge के हम सेमीफाइनलिस्ट हैं। हैदराबाद से तीन फ़नकारों में एक मैं भी हूँ जिसका आइटम पाया पाया बहुत मशहूर हुआ सारी दुनिया में, आज भी चल रहा है।
बेशक बेशक
जब तक पाया है मैं हूँ और जब तक मैं हूँ मैं समझता हूँ कि पाया है।
बेशक। आ, तो Shabuddin साहब, स्टैंड अप कॉमेडी ये लफ्ज़ों का खेल होता है, आ, फिर ये लफ्ज़ों का चुनाव या सीखना कैसे शुरू हुआ वो हमारे नाजरीन को ज़रूर बताइए।
लफ्ज़ों का एक आप स्टैंड अप कॉमेडी को खेल तो नहीं बोल सकते क्योंकि बड़ी कठिन बात है और मैं समझता हूँ कि ये एक खुदादाद देन होती है। जैसा कि हमारे सीनियर कहते हैं कि भाई ऊपर वाला हमको आपके एंटरटेनमेंट के लिए, हंसने हंसाने के लिए पैदा किया है, बनाया है। और वैसे कॉमेडियन जो है पैदा होता है, बनता नहीं है। वो बनते तो बहुत से हैं नेचुरली जो होते हैं। अक्सर मैं देखा हूँ बहुत से कॉमेडियन हमारे हिंदुस्तानी नहीं बल्कि सारी दुनिया में जो नेचुरली होते हैं वो मिमिक्री वगैरह करते हैं, कॉमेडी करते हैं। तो ये खेल नहीं होता बल्कि बड़ी कठिन बात है स्टैंड अप करना। वैसे आप देख रहे हैं आजकल तो उतना लंबा यानी खाके वगैरह टाइप का तो रहा नहीं, आइटम वगैरह कॉमेडी तो रही नहीं, कट टू कट हो गया है, ज़माना तरक्की कर चुका है। लेकिन फिर भी जो पुराने जो लोग हैं, जो मिज़ाह के चाहने वाले हैं, वो लोग आज भी वही आइटम को पसंद करते हैं जिसमें ज़्यादा यानी अदब है, वल्गराटी नहीं है वगैरह। जो सीनियर जो लोग हैं बहुत से, और जूनियर में भी यानी न्यू जनरेशन में भी बहुत से ऐसे लोग हैं जो वल्गराटी पसंद नहीं करते और कट टू कट कॉमेडी आजकल चल रही है। तो हम भी ये सोचे कि भाई अगर स्टैंड अप करने का मौका, वैसे प्रोग्राम तो हो रहे हैं लेकिन हम भी शॉर्ट जोक्स, शॉर्ट आइटम सुनाने की ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं।
नहीं, मेरा सवाल ये था शाह भाई कि ये जो इसकी जो शुरुआत हुई वो कैसे, क्योंकि हमारे नाजरीन जानना चाहते हैं जो ये प्रोग्राम देख रहे हैं।
स्टैंड अप यानी जो मैं जो शुरू किया, मैं जो शुरू किया, मेरे को बचपन से ही शौक़ था हंसने हंसाने का, कुछ करना, क्योंकि मैं हमारे जो सीनियर्स है हैदराबाद के जो सीनियर आर्टिस्ट गुजरे, जैसे हिमायतुल्लाह, मुस्तफ़ा अली बेग, सुलेमान साहब वगैरह, फ़ाइन आर्ट्स एकेडमी जो हमारे हैदराबाद का इदारा है करीब पचास पचपन साल पुराना, तो उन फ़नकारों को मैं देखता था, जब छोटा सा था देखता था, तो ड्रामा टाइप करते थे और बहुत से फ़नकार ऐसे थे स्टैंड अप करते थे, तो मिमिक्री करना वगैरह, फिल्म स्टारों के आवाज़ें वगैरह निकालना, उसमें जोक्स जिसे लतीफ़ा कहा जाता है उर्दू में, तो लतीफ़ा सुनाना, तो उस टाइप का मैं भी जो है चलते फिरते घरों में भी हंसने हंसाने की बातें हो जाते हैं, तो उसको एक लतीफ़े का शक्ल यानी जोक का शक्ल देके जो है अभी क्यों ना इसे स्टेज पे सुनाने की कोशिश करें।
हाँ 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 बिल्कुल, जी जी। हम्म हम्म।
स्टेज पे सुना है वो चीज़ तो नाज़रीन जो है, सामाईन है, नाज़रीन है, वो बहुत पसंद किए, खै खै लगाए, हंसे। तो मैं ये सोचा कि भाई चलो हम कुछ कर सकते हैं। तो जब बढ़ते गया बढ़ते गया तो स्टेज शोज़ होने लग गए हमारे हैदराबाद में। फिर उसके बाद हैदराबाद के बाहर हिंदुस्तान के बड़े शहरों में हमारी हैदराबादी कॉमेडी को लेके जो दूसरे फ़नकार है उस उन लोग के साथ स्टैंड अप यानी ड्रामा के साथ मैं स्टैंड अप करता था। उसमें कुछ म्यूज़िकल आइटम भी है, म्यूज़िक पे कैसे आइटम होते हैं वगैरह वगैरह। तो बहरहाल इंटरटेनमेंट करना, पब्लिक को हंसाना, वो यानी कामयाबी मिल गई।
अच्छा,
उसी के थ्रू हम हिंदुस्तान के बाहर भी गए, वहाँ भी हमारे हैदराबाद का नाम रोशन किए और बहुत से लोग सराहे और आज भी जाते रहते हैं, घूमते फिरते रहते हैं। अब ये लॉकडाउन वगैरह का जो सिलसिला चल रहा है उससे जो है काम वगैरह रुका।
बेशक। नहीं, लेकिन आ, जब आपने बताया कि आपके सीनियर को देखकर आपने स्टैंड अप कॉमेडी करना सीख सीखा, उसके बाद फिर स्टेज आपने शेयर किया, लेकिन आपके जहन में ये बात कैसे आई कि इसके ज़रिए भी ज़रिए माश ढूंढा जा सकता है, इसको करियर के तौर पर भी हम ले सकते हैं?
नहीं, पहले तो इतना यानी इतना पेमेंट्स वगैरह नहीं मिलता था, फ्री में यानी शौक़ होता था ना भाई, जैसा कि हम जैसा पंद्रह अगस्त का मौका है, छब्बीस जनवरी का मौका है, उस उस मौके पे प्रोग्राम्स होते थे, तो शौक़ में जाके प्रोफेशनल हो गया, शौक़ से बढ़ते बढ़ते प्रोफेशनल हो गया, क्योंकि वक्त नहीं मिलने लगा, लोग पसंद करने लगे, कॉल्स करने लगे, बुलाने लगे कि भाई चलो एक।
अच्छा।
फिर बाद में हमको मालूम हुआ कि भाई कॉरपोरेट शोज़ होते हैं, एक बाज़ाब्ता गवर्नमेंट के थ्रू जो है एंटरटेनमेंट शो होते हैं, जैसा गांधी भवन है, कला भवन वगैरह, रविंद्र भारती वगैरह है। तो हम उसको क्या हुआ, एक बीस साल से कमर्शियल प्रोफेशनल पे आ गए उसको।
अच्छा, तो पहले तो आपने ये सोचा ही नहीं था कि भाई इसको करियर बनाया जा सकता है या फिर मैं करियर के तौर पर चुनूंगा।
फ्री नहीं नहीं, हाँ। हाँ हाँ।
वैसे तो आपके बहुत सारे शाहकार आइटम हैं जो आपने पहले जो यानी जहाँ से आपकी शुरुआत हुई थी, कौन सा आइटम आपका बहुत ज़्यादा लोगों ने पसंद किया, जैसे ही आप स्टेज पर आते हैं उस आइटम की फरमाइश की जाती है, तो शुरुआत की बात अगर हम करें तो कौन सा आइटम रहा होगा आपका?
शुरू शुरुआत में जो है एक, एक मोहल्ले में, जैसा मोहल्ले होते हैं, एक प्रोग्राम हुआ था गज़ल।
जी। अच्छा अच्छा।
गज़ल के साथ पहले कॉमेडी रखी जाती थी, सिंगर को यानी म्यूजिशियन को थोड़ा सा रेस्ट देने के लिए।
अच्छा।
तो हमारे सीनियर कॉमेडियन होते थे, एक पंद्रह मिनट बीस मिनट का, वो जो आर्टिस्ट है गाने और सिंगर्स वगैरह, वो लोग को थोड़ा बीड़ी काड़ी पीने के लिए वक्त दिया जाता था। तो तब तक के जो ऑडियंस है, नाज़रीन सामीन है, वो लोग बोर नहीं होना करके एक स्टैंड अप कॉमेडियन को रखते थे।
अच्छा।
तो उस दौरान जो एक बीस मिनट आधे घंटे का जोक सुनाना, कुछ भी अहम ऐसे ऊट पटांग बातें, तोड़ंग जो अक्सर कहा जाता है ऊट पटांग। अब आप बोल रहे होंगे ये ऊट पटांग क्या वर्ड है, क्या लफ्ज़ है।
जी।
ऊट पटांग का मतलब मैं हमारे सीनियर से पूछा भाई ये ऊट पटांग जो बात बोलते हैं ये क्या है? तो बोले ऐसी बात करना जो ऊँट पे टांग डालना, जो मुमकिन नहीं है।
अच्छा। <laughs> अच्छा।
ऊट पटांग, ऊट पटांग बातें करना जो जिसका कोई मतलब नहीं होता। और बहुत सी चीज़ें ऐसे हो जाते हैं जो हमारे जो माशरे पे, माशरे की इस्लाह करना, कुछ ऐसा जोक सुनाना जिससे जो है सुनने वाले हंसे भी और उस गलत जो हरकत होती है उससे दूर भी हो जाए, इस टाइप। इसलिए एक जोक की शक्ल में उसको प्रेजेंट करते थे।
आप प्रेजेंट करते हैं,
तो वो ज़माने में जो बच्चों के ऊपर जोक होता था, जैसा कि मिसाल के तौर पे एक आदमी है, अपने दोस्त से मिलने के लिए उसके मकान पे आया, इत्तेफाक से इनके दोस्त नहीं है, दोस्त का छोटा सा लड़का घर में है। अब ये जो आदमी अपने दोस्त से मिलने के लिए गया, इत्तेफाक से उसका मुंह टेढ़ा है, ऐसे ऐसे मुंह टेढ़ा है और बहुत लंबा नाम, हैदराबादी।
अच्छा,
अब ये गए, बेल बजाए, ट्रेन ट्रेन, लड़का आया, बोले कौन है? तो ये बोले
मैं हूँ।
बच्चा बोला आपका नाम क्या है?
बोले नवाब मिर्ज़ा सैयद Shabuddin अल्तमस खादरी चिश्ती दुर्रानी कामरानी सुल्तानी मुल्तानी संजरी चंगेजी तैमूरी आलमगिरी। बाबा है घर में?
बच्चा बोला बाबा को छोड़ो, ये तुम्हारा नाम है, रेलगाड़ी है जी, इतना लंबा नाम कैसा रहता?
तो हो मियाँ हम लोग खानदानी है, बाबा है तो बोलो मैं आके गया था बोल के।
तो बच्चा बोला हाँ बोल देता हूँ, मगर एक बार फिर नाम बोलो ना आप। तो फिर फिर शुरू हो गए।
नवाब मिर्ज़ा सैयद Shabuddin अल्तमस खादरी चिश्ती दुर्रानी कामरानी सुल्तानी मुल्तानी संजरी चंगेजी तैमूरी आलमगिरी बोल देते।
बच्चा बोला हाँ बोल देता हूँ।
बोले इतना बड़ा नाम कैसा बोलते मियाँ?
तो बच्चा बोला हमारे अब्बा है तो नहीं, वो टेढ़े मुंह वाला आया था बोलता हूँ।
अच्छा है। <laughs>
तो इस टाइप के जो है हम लोग चलते फिरते आइटम बनाते थे और सुनाते थे, तो अब लोग बहुत पसंद करते थे उसको, हाँ, अब चलते चलते ताज़े लतीफ़े भी आ जाते थे, जैसा कि घर मियाँ बीवी का झगड़ा है, फ़लाँ है फ़लाँ है।
अच्छा, एंजॉय करते थे। अच्छा,
तो अब अक्सर घरों में आपको तो मालूम है कि बीवियों की खिटखिट रहती, बच्चों की, बहुत से लोग परेशान रहते। तो ऐसे जोक्स, अब एक छोटा सा अच्छा जोक आ गया। होता यूँ है कि एक आदमी चलते रहता बेचारा, जाते जाते उसको एक अचानक आवाज़ आती, रुक जाओ। तो वो रुक जाता। दो मिनट में बहुत ईंट, दो चार ईंट धाड़ धाड़ से गिरते। देखता बोलता यार उन्हें फरिश्ता आवाज़ दिया, मैं रुक गया, अगर मैं जाता मेरे ऊपर गिर जाते मैं मर जाता था, पता नहीं कौन ने आवाज़ दिया, रुक गया मैं। ये ऐसे ही और जाता, रो, रोड पार होने जाता, वो आवाज़ आती रुक जा, फिर रुक जाता वो। दो सेकंड में सही से स्पीड कार जाती। बोला यार मगर मैं जाता एक्सीडेंट हो जाता, मर जाता, मगर ये कौन है तो मेरे को बार बार आवाज़ दे रहा, रुक जाओ, मैं रुक जा रहा हूँ, मौत से बच जा रहा हूँ, हादसों से। ये परेशान होकर इधर उधर देख के बोलता भाई साहब मेरे को दो टाइम जान जाने से बचाए, आप आखिर है कौन? तो आवाज़ आती मैं हादसों से बचाने वाला फरिश्ता हूँ। तो इन्हें सोच के बोलता भाई साहब मेरी निके खानी होती है खुद, आप कहाँ थे? बोलता।
तो
अच्छा, आपकी शादी के वक्त का था।
जब मेरी शादी हो रही थी, काजी निकाह खानी पड़ा था, जब कहाँ थे आप? तो ऐसे यानी तंज भी होता उसमें, थोड़ा सा जो है हंसी मजाक भी हो जाता। लोग जब खिल के हंसते तो हमें ये महसूस होता कि भाई हम कामयाब हैं और ये हंस नहीं रहे हैं बल्कि हमारे लिए दुआ कर रहे हैं बस।
सही है, बेशक। वैसे आपके जो शाहकार आइटम में एक ख़ास आइटम जो मरफे है, जहाँ से आपकी शुरुआत हुई थी, वो हाँ बिल्कुल बिल्कुल, आप वो ज़रा सुना दीजिए।
अच्छा अच्छा, मिमिक्री का जहाँ उनका एक जैसा आप बोले कि आप कॉमेडी शुरू कैसा करें, तो एक नेचुरली एक, एक चुलबुलापन होता आर्टिस्ट में, जो ओरिजिनल जो कॉमेडियन होता, बात यानी हाजिर जवाबी जिसे कहा जाता है।
बिल्कुल,
तो चलते चलते कोई चीज़ अपन देख रहे हैं तो जहन में बैठ जाती, तो वो एक मरफे वाला जो एक पीस होता वो एक बजाता था वो सबको उठाने के लिए, वो आवाज़ से एक सौ उठते थे, तो वो एक बजाता था टम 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 टम, वो जैसा आवाज़ सुनते वो एक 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 उठना शुरू होते थे, तो सारे के सारे बजाना शुरू करते थे टम पटम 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 पटम। अब वो हाजर वाला जो ढोलक वाला है वो जल्दी से उठ के गले में ढोलक डाल के उन्हें वहाँ से बजाता था टम पटम प ढुब्बम पटकम ढुब्बम पटकम ढुब्बम पटकम ढुब्बम पटकम ढुब्बम पटकम ढुब्बम पटकम। अब ये सारे बारात के सामने जमा होते लोग नाचना शुरू करते थे, हैदराबादी रिवाज वो ज़माना जोश में डुब्बम टक्कम डुब्बम टक्कम डुब्बम।
हाँ हाँ बिल्कुल।
अब इसमें भी फ़न होता था। उनके जो बड़े सदर सालम भाई जो थे उन्होंने एक एक्स्ट्रा मार मारते थे उसमें, वो सम, गौर करने से समझ में आता था।
अच्छा।
दुब्बम टक्कम दुब्बम टक्कम टमक दुब्बम टक्कम टमक दुब्बम टक्कम टमक दुब्बम टक्कम। अब वो लोग चाकू जम्बिया लेके नाचते बोलते नहीं भाई गरम बजाओ, तो ये बजते बजते गरम बजता था। दुब्बम टक्कम झिगंग छिकंग झिगंग छिकंग झिगंग छिकंग झिगंग छिकंग, वो लोग नींदों में से उठ के उठ के आ जाते थे, बस एकदम मेल मिलाप था, सब नाचते थे, सब इंजॉय करते थे। अब वो बजते बजते क्या होता मालूम नहीं, बोले नहीं भाई तीन मार,
अच्छा।
तीन मार। तो अब ये लोग को खुद नहीं मालूम तीन मार कैसा बजता, मगर वो फरमाइश, तो ये लोग बजाते बजाते तीन मार अचानक बजाते उसमें झिगंग चिकंग झिगंग चिकंग झिंग जक्क झिंग चक्क झिंग चिंग झिंग जक्क झिंग चिंग झिंग जक्क झिंग चिंग। अब बज रहा धमाल से, अब ऐसा मौसम रहा बारिश का, बारिश हो गई, बोलते नहीं बजाओ भीगने दो कुछ भी दो, भीगे हुए मरफे, अपने दोस्त की पहली शादी है नाचना है। अब वो मजबूरन वो बेचारे भीगे हुए मरफे भी बजाते तो उसकी आवाज़ चेंज हो जाती थी, डुब्बम टक्कम डुब्बम टक्कम डुब्बम टक्कम डुब्बम टक्कम डुब्बम टक्कम डुब्बम टक्कम, भीगे हुए मरफे भी बजते थे। तो ये आइटम में अब इसमें एक फ़न क्या होता है, एक फ़नी बात क्या है इसमें बोले तो अक्सर दो दो ग्रुप बजते हैं, एक ये दूल्हे के सामने उधर एक बज रहा ग्रुप, एक इधर हार वार लेके दूर दूर है वो, तो उसकी आवाज़ अलग सुनाई देती थी, दूर से आ रहा।
मरफे के।
तो ये आगे वाला ग्रुप आप सुनते हुए खड़े हुए हैं, ग्रुप बज रहा, ये ग्रुप पीछे, जब वो करीब आता तो उसकी आवाज़ अलग आती। ये सामने वाला ग्रुप वो ग्रुप जब करीब आता तो उसकी आवाज़ अलग आती थी, धीमी सी।
क्या बात है, क्या बात।
अब वो सुनने वाले वो फरमाइश करते थे, भाई हम ऐसा ही एक प्रोग्राम में मैं बता दिया कि भाई ऐसा ऐसा भी होता हमारे हैदराबाद में। तो वो बाहर जो अमेरिका वगैरह में जो यहाँ के लोग काफ़ी ज़माने से पच्चीस साल तीस साल से है ना भाई बाहर, वो लोग बोले यार हमारे को तुम हैदराबाद दक्कन की याद दिला दी है, वो हमारी जवानी, वो हमारा ज़माना मेरे को अच्छा याद है।
बिल्कुल सही है,
मैं ऐसा एक ऑडिटोरियम, बड़ा ऑडिटोरियम में शिकागो में अमेरिका में शो में ये बताया हैदराबादी मरफ़ा, तो एक बड़े हज़रत है, वो दूर से चलते हुए आए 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 स्टेज पे आए, गले लगा लिए, बोले मियाँ क्या याद दिला दिया बेटा तू मेरे को, ये आइटम एक बार फिर याद, एक फिर बजा के बता, वो मेरा ज़माना याद आ गया। वो यहीं के रहने वाले थे, वो उधर बस गए थे जाके।
सही है, सही है,
मुख्तलिफ़ किस्म के बहुत से ऑडियंस मिलती, हर टाइप के मूड रखने वाले रहते। कोई खैखा लगा के हंस देता तो कोई मायूब समझता हंसना ज़ोर से, कोई मुस्कुरा देता।
सही बात,
बाद में जब हम प्रोग्राम शो ख़त्म करके जब जाते तो बाहर मिल के बोलते यार बड़ा मज़ा आ गया यार, बहुत अच्छा सुना है आपने। तो जब जाके दिल को तसल्ली होती कि भाई वाकई हमारा जो पसीना निकला वो जो है कामयाबी है।
सही है, सही बात, सही है।
बाद में तारीफ़ करते बहुत से लोग, ऐसा है उसमें।
अच्छा शाह भाई, अ, अभी आपने जिक्र किया दखनी का, जैसा आपका एक बहुत ही मशहूर आइटम है आ, लेटर वाला, लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, तो मैं चाहता हूँ कि हमारे ऑडियंस भी क्यों महरूम रहें, इस आइटम को आप ज़रूर पेश करें हमारे नाजरीन के लिए।
अच्छा। ये हाँ, वो हुआ यूँ था कि अक्सर जो लोग बाहर जा रहे हैं, गल्फ़ वगैरह, दुबई, सऊदी, कुवैत वगैरह वगैरह, काफ़ी ज़माने से सिलसिला चल रहा, पैंतीस चालीस साल से सिलसिला चल रहा।
गल्फ़ वगैरह जो सही है,
और जब इतना एजुकेशन ज़रूरी नहीं था, सब डिजिटल सिस्टम नहीं था, हाथ पासपोर्ट पे भी सब हाथ से लिख, कलम से लिखते थे, करते थे। तो ऐसे भी लोग बाहर गए यहाँ से, हिंदुस्तान से, बल्कि हैदराबाद की बात बता रहा हूँ मैं, जो बिल्कुल स्कूल वगैरह नहीं जाते, पढ़ना लिखना नहीं जानते। तो वो ज़माना ख़त व किताबत का था, समझते आप, ख़त व किताबत लेटर के ज़रिए, क्योंकि मोबाइल फ़ोन्स वगैरह नहीं थे, तो भी फ़ोन थे भी तो वहाँ जाके पहले टेलीफोन एक्सचेंज जाना, बुक कराना, फिर वहाँ वो लोग को टाइम तो प्रॉब्लम, आठ दिन के बाद उसका टाइम आता था, फिर वहाँ के एक्सचेंज को जाके उन्होंने वेट करता था, फिर कॉल लगता था, बात के बहुत बड़ा कठिन ज़माना था वो।
बेशक बेशक, कुछ भी नहीं था, कई एक प्रॉब्लम्स होते थे।
तो अब अगर कोई मोहल्ले का एक दूसरे घर घर का लड़का भी सऊदीया गया हुआ है, यहाँ का लड़का, तो अब ये लोग में दोस्ती पता चला कि भाई वो लड़का भी, अब वो छुट्टी वगैरह पे अगर आ रहा तो वो ज़माने में टेप रिकॉर्डर का दौर था, कोई याद होगा, छोटी सी कैसेट होती थी, ऑडियो कैसेट, टेप रिकॉर्डर सामने रख के वो रिकॉर्डिंग रिकॉर्ड करते थे वहाँ से, यहाँ अपने बीवी के लिए, बच्चों के लिए, वालिदा के लिए, यहाँ से बीवी अपने शौहर के लिए रिकॉर्ड करती थी।
हम्म।
सलाम अलैकुम, मैं मैं हूँ, आपका ख़त मिला, बच्चे कच्चे सब खैरियत से है, अल्लाह का एहसान है, अम्मा की तबीयत भी अच्छी है, बच्चे बराबर स्कूल को जा रहे हैं, अरबी पढ़ने पे जा रहे हैं, आप यहाँ की फ़िक्र मत करो, हर आठ दिन में फ़ोन करते रहो, कब आ रहे मालूम करो, जाके दो साल हो गया, जल्दी आने की कोशिश करो, ऐसा दो दो साल आप लोग हम बाहर रहे तो कैसा हमारा कैसा गुजरता होगा, हमारे दिल को मालूम है। <laughs> आप लोगों का क्या है, फ़ॉरेन कंट्रीज़ में है, कैसा भी गुजार लेते होंगे, हमारा भी सोचना आखिर कोई भी आने वाले रहे तो बच्चों के हाथ से कपड़े भिजाओ, मेरे हाथ से साड़ी भिजाओ, और मैं साड़ी मंगाई बोल के अम्मा को मालूम होने नको दो, लड़ाइयाँ झगड़े हो रहे हैं घर में पहले, अम्मा लोगों के सामने बोले थे फिर रही मेरे बच्चे को खा जा रही है, मेरे बच्चे को खा जा रही बोल के, इनका बच्चा दो साल से मेरे को खाना सोने बोल रहे हैं। मैं कितने खुद बोली तुम्हारे को कभी भी कोई भी चीज़ भिजाए तो निशानी डाल के भिजाओ बोल के, इससे पहले तुम हरे बॉर्डर की साड़ी भिजाए, तुम्हारी अम्मी क्या करे, तुम्हारी बड़ी बहन को उठा के दे दिए, मेरा जान धस बोल के मार लिया। मेरे अच्छे शौहर कहते हैं मेरा उससे एक लाल बॉर्डर की साड़ी भिजाओ, कहीं को बोलते यहाँ पर पूरे बॉर्डरों की साड़ियाँ चल रही। मैं वो टीवी में देखती हूँ ना कि उनके सास भी कभी बहू थी, कहानी घर घर की, वो हरामजादियाँ इतने अच्छे अच्छे साड़ियाँ पहन के आते, मेरी पूरी नज़र उन लोगों के साड़ियों के ऊपर रहती, ये उजाड़ सीरियल किधर जाती कि क्या है कि खैर तुम बाहर है तुम्हारे पूरे बातें बोल के कहीं को परेशान करना बोल के मैं नहीं बोल रही हूँ। अजी कपड़े बोले तो याद आया, बच्चों के स्कूलों के ड्रेस वहाँ से भिजाओ, ये इंडिया के उजाड़ कपड़े जल्दी फट जाते, वहाँ के कपड़े ज़रा टिक के चलते, कलर अच्छी तरीके से याद रखो, ऊदे कलर का पैंट है, आसमानी कलर का शर्ट है। और ये स्कूल वालों को क्या हो गया मालूम नहीं, इतने बोसे बोसे किताबें लिख रहे हैं, बच्चों को बस्ते उठाने नहीं आ रहा, बजाय बच्चा लंबा होने के उल्टा गिड्डे होते चले आ रहा, झुक जा रहा है। उन्हें फिफ्थ में है, अब सिक्स में आया तो तुम बाहर से लाए सो बड़ा सूटकेस देना पड़ेगा, नहीं तो एक ऑटो ट्राली दिला दे दिला देना बोल के सोच रही मैं। खैर तुम बाहर है, तुम्हारे पूरे बातों बोल के कहीं को परेशान करना बोल के मैं नहीं बोल रही हूँ। अजी गैस और रमज़ान की ईद को तुम थे नहीं, ईद हुए वैसे नहीं दिखा, चांद रात के दिन इतना रोना आया मेरे को, मैं ईद का चांद देखते जा रही हूँ, रोते जा रही हूँ, ईद का चांद देखते जा रही हूँ, रोते जा रही हूँ, अल्लाह मियाँ ईद का चांद नज़र आ गया, मेरा चांद कब नज़र आता कि क्या है बोल के इतना रोना आया। इतना वैसा शीर खुरमा बनाया, पीना दिल ने भर रहा, कपड़े बनाए, कपड़े भी पहनना दिल ने भर रहा। कपड़े बोले तो याद आया, वो कमरे में जाके अलमारी खोल के देखते तुम्हारा उजाड़ वलीमे का सूट सामने लटका हुआ है, वो वलीमे के सूट को देखते जा रही हूँ, रोते जा रही हूँ, भाई खैर तुम बाहर है, तुम आपको पूरे बातों बोल के कहीं को परेशान करना बोल के मैंने बोल रही हूँ। वो आपके दोस्त कैसेट लाइस वाले दीवान खाने में बैठे हुए हैं, उनके जहाज़ का टाइम हो रहा कहते, मैं फिर तफसील से कैसेट रिकॉर्ड करके भिजाती हूँ, खुदा हाफिज़।
क्या बात है। <laughs> बहुत ज़बरदस्त, बहुत ज़बरदस्त।
तो वो एक, एक खाके के टाइप का एक आइटम बना, ये भी बहुत चला, बहुत दखनी जो यानी मीडियम तबके के जो लोग हैं बस सुनते थे, एंजॉय करते थे।
बिल्कुल बिल्कुल। तो शाह भाई थोड़ा सा मैं यहाँ पर रोकूंगा आपको, क्योंकि बहुत सारी आपसे गुफ्तगू भी की जाएगी और मज़ीद बहुत सारे आइटम्स आपको सुनाने बाकी हैं। तो नाज़रीन आप कहीं जाइएगा नहीं, मिलते हैं एक मुख्तसर से वक्फ़े के बाद।
Adab Hyderabad.
अब वक्फ़े के बाद आप सभी का हम खैर मकदम करते हैं। आज हमारे साथ मौजूद है लाफ्टर चैम्पियन सैयद Shabuddin साहब। शाह भाई, आ, वैसे आपके बहुत सारे आइटम्स हम सुनेंगे, लेकिन अभी हमें ये बताइए कि आज के दौर की कॉमेडी में और पहले के दौर की कॉमेडी में आप कितना फ़र्क महसूस करते हैं?
बहुत सारा फ़र्क है, क्योंकि कॉमेडी जैसा आप आइटम का जो सवाल जैसा आप करें, यानी मुख्तलिफ़ मौक़ों पर मुख्तलिफ़ किस्म के आइटम सुनाना पड़ता। मिसाल के तौर पे जैसा कि शादी ब्याह का मौका है तो वहाँ पर उसी माहौल के हिसाब से आइटम सुनाना पड़ता। कॉरपोरेट शो चल रहा है, स्टेज है, स्टेज तो आपको मालूम है स्टेज के दो आइटम बिल्कुल ही यानी जनरल टाइप के आइटम्स होते हैं। तो अब पुराने आइटम यानी जैसा आप बोले कि पुराने जोक्स लतीफ़े वगैरह जैसा बोल रहे हैं आप, उसमें और इसमें क्या फ़र्क है? फ़र्क तो कुछ महसूस नहीं होता, लेकिन उतना लंबा टाइम नहीं है आजकल, पहले जैसा मिलता था, पहले जैसा था कि अब हमारे जैसा सीनियर सुनाते थे, सुलेमान साहब जैसा थे, उनको देख देख के हम सीखे।
बिल्कुल
अदबी महफिलें जो होते तो उस्ताद जैसा उनका अनाउंसमेंट हुआ कुछ भी है, अब उनका आवाज़ भारी था तो अब वो स्टेज पे आए तो उन्होंने किस टाइप के आइटम सुनाते थे। नहीं
जी,
क्या है कि मियाँ समझ में नहीं आ रहा बाबा, लतीफ़ा सुनाओ लतीफ़ा सुनाओ बोल रहे, मेरे साथ ही लतीफ़ा हो गया, जोक हो गया मियाँ। अरे पानी पड़ा मियाँ, बारिश बोलती मई, तूफानी बारिश, बाढ़ आ गई, बारिश हो रही, तूफानी बारिश, बाढ़ तूफान। वो हमारे गांव में पूरा पानी घुस गया, इतना इतना पानी घुस गया, घरों में घुस गया, झोपड़ियों में घुस गया। अब हम लोग गांव के लोग जाको क्या करें, एक सूखी जगह पर ठहर गए ऊपर।
अच्छा,
सूखी जगह पर ऊपर ठहर गए। अब गांव के कितने लोग रहते, हुकूमत को मालूम हुआ इंसानों को बचाना है गांव से, बाढ़ आ गई ना भाई। अब वो हुकूमत क्या करी, इंसानों को आदमियों को बचाने के से हेलीकॉप्टर भिजाई बाबा। वो हेलीकॉप्टर आको हमारे गांव के ऊपर घर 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 फिर रहा है। अब हमारे गांव के होले लोग जिंदगी में हेलीकॉप्टर देखा ही ना, उसमें बैठा ही गांव वाले बैल बंडी में बैठने वाले। अब वो हेलीकॉप्टर को देख को नाच रही नाच रही कूद रही नाच रही कूद रही, बाढ़ का पानी भूल गए, तूफान का पानी भूल गए। अब वो हेलीकॉप्टर वाला क्या करा, मेरे बाजू हेलीकॉप्टर उतारा वहाँ, उतार के मेरे को बोला हजरत ये इंसानों को लेके जा को सुखी जगह को ऊपर छोड़ना है पहाड़ को, कितने चक्कर होता ही। मैं बोला सरकार कितने लोग आए, तीन चक्करों में ख़त्म हो जाते। अब वो बेचारा हेलीकॉप्टर वाला बिठा रहा, लेके जा को छोड़ रहा, खाली आ रहा, लेके जा को छोड़ रहा, खाली आ रहा। वो तीन चक्कर जाको चार पाँच छः दस चक्कर हो गए मियाँ। लोग जितने के उतने खाली हो रही नहीं। उन बोला क्या हजरत आप तीन चक्कर में ख़त्म होते, बोले लोग हाँ दस चक्कर हो गए अभी तक ख़त्म नहीं हुए। मैं बोला सरकार ये हौले लोग गांव के ज़िंदगी में ना हेलीकॉप्टर देखा ही ना उसमें बैठा ही, तुम लेक जा को बिठा को छोड़ते जा रहे हो लोग, तीर तीर को वापस आते जा रहे हैं। कहते हेलीकॉप्टर में बैठने की खुशी में फिर आ रहे हैं लोग वापस, तीर को आ रहे हैं फिर उसमें बैठ रहे हैं जा रहे हैं।
तो इस टाइप के पहले आइटम होते थे और सुनने वाले नौजवान हो या
हर उम्र के अफराद,
हर उम्र के लोग एंजॉय करते थे, सुनते थे, हंसते थे, बोले वाकई। अब हमारे हैदराबाद की जो गुफ्तगू बातचीत है, हौला बोल के एक वर्ड इस्तेमाल होता हमारे हैदराबाद।
सही बात,
बहुत से लोग परेशान रहते हैं, हम जाते हैं आगरा वगैरह, कलकत्ता, इधर उधर, तो अब हैदराबाद के लोग तो हौला है क्या मियाँ, तो समझ जाते, अरे उन्हें हौला हो गया। बहुत जने बुरा मानने वाले बुरा मानते हैं, अरे हौले पने के बातें कर रहा, हौली हो गई, हौला है, हौले पने के हरकतें कर रहा। अब वो लोग सवाल करते यार ये तुम्हारे हैदराबाद में ये हौला हौला बोलते हैं, हौला क्या है, ये चीज़ वर्ड क्या है?
क्या है, सही है,
तो मैं भी भैया अपन बात हो वाकई बात हौला है क्या? वो वही हमारे सुलेमान साहब से मैं बोला भाई ये हज़रत आप सीनियर हमारे हैदराबाद के सीनियर फनकार है, आर्टिस्ट है, ये एक वर्ड इस्तेमाल होता है हैदराबाद में हौला। हौला क्या है और क्या है क्या हौला? बोले मैं एक जोक सुनाता हूँ लतीफ़ा, तुमको समझ में आ जाता हौला किसको बोलते। तो उन्होंने समझा नहीं क्या से किसको बोलते हौला। बोले
दो दोस्तां थे मियाँ, जा रहे थे, बात करते हुए जा रहे जा रहे, रास्ते में एक दोस्त का घर मिल गया। अब जिसका घर मिला उन बोला मियाँ मेरा घर आ गया, दीवान खाने में बैठ को चार बातें कर ले को, चाय वाय पी ले को जा, आप तेरे को लंबा जाना है। हो बाप बोल को दोनों आए दीवान खाने में बैठे। अब वो बेचारा चाय लाने अंदर गया, तूफानी बारिश शुरू हो गई मियाँ। वो बारिश वो बारिश रुकने का नाम नहीं। अब रात का टाइम है, मैं उसको बोला मियाँ एक काम कर, रात की रात यहाँ पड़ जा, सुबह उठ को चले जाना। अब तूफानी बारिश कहाँ जाता, क्या है नदिया नाले, पड़ जा यहाँ रात की रात। बोला हो बाप। अब वो बेचारा घर वाला अंदर वॉशरूम को जाको आए तक मेहमान गायब है नहीं। अरे इना को ढूंढ रहा, किधर गया भाई ने किधर गया, मैं इसको यहीं सो जाऊँ वाला, बारिश हो रही, कहाँ गया कहाँ गया। बीस मिनट आधे घंटे के बाद देखे तो ये मेहमान हाथ में एक प्लास्टिक की थैली ले लो को जल्दी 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 आ रहा, भीग लेते। इन बोला क्या रे मैं तेरे को यहीं सो जाऊँ बोला, कहाँ गया था ये भीग लेते हुए कहाँ गया, ये थैली में क्या लाया? तो इन बोला नहीं बाप तू यहाँ सो जाओ बोला ना, मैं घर को जाको लुंगी ला लिया कहते।
<laughs>
तो बोले मियाँ इसको बोलते हौला।
बोला वाकई हौला ऐसा था। तो ऐसे काम करने वालों को जो है हौला, वो मेरे ख्याल में भोले की जगह हौला हो गया ऐसा है वो <laughs> समझे, भोले भोलापन जिसमें होता थोड़ा सा समझ यानी उसको हौला।
वही वही भोले की जगह हौला है।
तो ऐसे हमारे हैदराबादी जो जोक्स होते आइटम होते अंदाज में ओरिजिनल जो बन जाते उसमें जो है।
नहीं शाह भाई, ये तो खैर आपने आइटम का जिक्र किया, हौला हो या बौला हो या फिर भोला हो, <laughs> ये तो सारी चीज़ें अपनी जगह है। लेकिन मेरा जो सवाल था वो अधूरा का अधूरा रहा। वो ये कि आपने बताया कि भाई पहले के दौर में जो कॉमेडी होती थी उसमें पंच लाइन बिल्कुल लास्ट में होता था।
अच्छा लास्ट होता था।
अब की जो कॉमेडी है उसमें वक्तन फ़वक्तन पंच लाइन के ज़रिए कंटेंट बेस आजकल कॉमेडी हो रही है।
हाँ, अब जैसा आज कट टू कट जैसा होगा, छोटा सा एक स्टॉप, आप जा रहे हैं मोटरसाइकिल पे यानी अपनी बाइक पे जा रहे हैं, स्टॉप रुक गया आप, तो अक्सर फ़कीर आ जा रहे हैं, देखो आप,
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल हाँ। जी हाँ। हाँ। जी हाँ।
भगवान अल्लाह के नाम पे,
तो वो लोग को उतनी देर में मांग लेना रहता, स्टॉप वो लोग भी कवर करते वो चीज़ को, सब बचना भी है ट्रैफिक से।
हाँ। बिल्कुल।
अब एक स्टॉप पे एक कार आई रुकी, कार आई रुकी, फ़कीर जल्दी से आ,
अल्लाह के नाम पे कुछ दे दो, भगवान के नाम पे।
वो कार में लेडी बैठी हुई थी, वो लेडी ग्लास उतारी, दस का नोट निकाल के दी, क्या जैसा दस का नोट निकाल के दी, वो फ़कीर लिया तो लेडी उसको गौर से देखने लगी, ये लेके उधर जा रहा था, बोले इधर आओ, एक मिनट इधर आओ, इधर आओ, एक मिनट आओ, इधर आओ आप। बोले क्या मैडम? बोले आपको मैं कहीं देखे जैसा है, आपको मैं पहचानती हूँ, कहीं देखा है। तो फ़कीर बोला मैडम <laughs> आप मेरे फेसबुक फ्रेंड है।
<laughs> अच्छा।
तो आजकल ऐसा, आजकल ऐसे आइटम चल रहे, कट टू कट आइटम।
जी। बिल्कुल।
वो पहले जो जैसे आइटम होते थे मैं सुनाया, अब मोहल्लों में पहले के आज भी वो आइटम सुनने वाले सुनते हंसते, एक ओरिजिनल आइटम जैसे होते थे, ए, समझ का फेर होता था, जू माने जिसे कहा जाता है, तो बहुत इंजॉय करते थे लोग।
जी। जी।
सम, इस, किसी को समझ में आ गया वो हंसते रहता था। अब वो बहुत लोग बोलते थे क्या समझ के क्या हंस रहा, नहीं उसको हंसते रहता, वो वो सोचते जाता था, हंसता था। अब मिसाल के तौर पे एक मोहल्ले में एक आदमी गुलगुले भजिए पापड़ बेचने के लिए आता था, कैसा आइटम होता, कॉमेडी कैसी पंच आता, वो अजीब व गरीब वॉइस में आवाज़ में बेचता हूँ कि गुलगुले भजिए मुरखोल पापड़।
<laughs> अच्छा।
अब वो मोहल्ले के सारे लोग परेशान हो रहे, अरे पापड़ बेच रहा क्या बेच रहा, क्योंकि अचानक आवाज़ में प्यारी आवाज़ में बोले गुलगुले भजिए मुरखोल पापड़ बोलते, वो बच्चे उठ नींद में से चमक के उठना, लोग पढ़ते रहते रहते परेशान हो गए, बोले यार ये क्या।
हाँ, आवाज़।
वो एक बड़े मियाँ को और बड़े हज़रत को बुलाया, हज़रत बोले हज़रत कुछ इलाज करो इसका। अक्सर मोहल्ले में बड़े लोग होते, जिम्मेदार शख्स, old age, बुला के बोले ज़रा ऐसा ख़तरनाक चीख रहा उन्हें मकरू आवाज़ में, पापड़, बच्चे और चमक जा रहे ऐसा है।
old age man.
तो बोले अच्छा अच्छा उसका इलाज करेंगे। वो बड़े हज़रत सुबह सुबह बड़े आता हूँ गुलगुले भजिए मुरखोल पापड़ बोलते, बाबा इधर आओ इधर आओ आप इधर आओ। बोले क्या नाम है आपका? बोले अब्दुल रहमान है मेरा नाम। उन्होंने पकड़ के अपना टोकरा वोकरा, अब्दुल रहमान है मेरा। अच्छा अच्छा, आपकी शादी हो गई? बोले तो नहीं नहीं हुई, अम्मा लोग नलगुंडे में रहते हमारे, अब्बा लोग नहीं है, मैं यहाँ अकेला रहे पापड़ बेच लेता हूँ। अरे अरे अरे, इतना चीख के, इतना आवाज़ में, इतना ताकत में, किसके से पैसे जमा कर रहे हैं बेटा, शादी वादी कर लेना आप। अरे हाँ नहीं है, अम्मी लोग हमारे अब्बा लोग नहीं है ना, ऐसा तो हमको बड़े मानते ना, बड़े समझते ना, हम कर देते आपकी शादी। अरे नहीं नहीं ऐसा, अरे कर देते बाबा। खैर ये पापड़ वाला राज़ी हुआ, उसकी शादी कर दिया। किसकी?
पापड़ वाले की।
पापड़ वाले की। शादी होने के बाद पंद्रह दिन बीस दिन तक उन्हें आया ही नहीं बेचारा, मोहल्ले में आया नहीं, लोग परेशान, किधर चले गया पापड़ वाला। बीस दिन के बाद आया उन्हें, वही ठोकरा ले ले गए, गुलगुले भजिए मुरखुल पापड़।
अच्छा, हाँ। <laughs>
समझे? तो वो जो उसका पूरा गैस ख़त्म हो गई बेचारे की, उसमें वोल्टेज पूरा ख़त्म हो गया।
क्या बात है। <laughs> बिल्कुल। <laughs>
तो <laughs> क्या है, अब वो जो समझते ना महफिल में, वो लोग खैखा लगा के एकदम हंसते और फिर हंसते रहते।
बिल्कुल, वो लोग
अरे मियाँ वो जो तुम पापड़ का आइटम सुने मियाँ, वो क्या
ज़बरदस्त,
तो एक एक तंज भी होता उसमें, थोड़ा सा मिजाह भी है, एक आइटम का आइटम बन जाता।
सही बात है,
अब आजकल ये मज़ा नहीं आ रहा जोक्स में, देखो आप।
बिल्कुल। अच्छा, अभी आजकल की जब आपने ज़िक्र किया है, आजकल की बात कही आपने, तो एक चीज़ मैं आपसे ज़रूर जानना चाहूँगा कि आजकल हम जो देखते हैं ग्रुप की शक्ल में कॉमेडी पेश की जा रही है, चाहे सोशल मीडिया के ज़रिए या फिर आप ओटीटी प्लेटफॉर्म के ज़रिए, आपको क्या लगता है कि ये जो ग्रुप की शक्ल में जो कॉमेडी पेश की जा रही है, इससे स्टैंड अप कॉमेडी को नुकसान होगा?
स्टैंड अप को इस नुकसान तो नहीं है, मैं बोला ना, स्टैंड अप कॉमेडियन जो है उसकी उतनी कैपेसिटी आजकल कहाँ है जी, आजकल न्यू जनरेशन में कहाँ है उतनी कॉम, उतना स्टामिना कहाँ है, और उन्हें उतना मेहनत नहीं कर रहा। एक
नहीं, मेहनत आपने बताया कि भाई मेहनत नहीं है, फिर इतने सारे वीडियोस अब आजकल जो बनाए जा रहे हैं, इतना सारा कंटेंट जो लाया जा रहा है, वो किस तरह?
भाई आप जो वीडियोस देख रहे हैं, जैसा यूट्यूब वगैरह पे जो देख रहे हैं ना, उसको वो आइटम को आप गौर करो, एक मुश्किल से पंद्रह दस सेकंड के लिए लाफ्टर मिलता आपको, भूल जाते। ये चीज़ें हम जो करें वो चीज़ें ऐसे हैं लोग याद रखते। अब अब दिन भर में कितने यूट्यूब पे देखते, टिकटॉक वगैरह पे देखते ना, कौन से आर्टिस्ट को आप पसंद करके कॉल करके अब आप स्टेज पे सुनने के लिए बुलाएंगे, बोलिए आप भूल जाते आप। वो वक्तिया है, वो कट टू कट है, जबी का है। अब हम जैसे जो आर्टिस्ट है वो लोग ऑडियंस के जहन में रहते, फलां प्रोग्राम अगर रहा तो फलां आर्टिस्ट को बुलाना, उसको सुनना, जहनी सुकून मिलता, कुछ Laughter is the best medicine जैसा कहा जाता है, वैसा कुछ देर के लिए हम फ्रेश हो सकते हैं।
इसका मत, मतलब ये हुआ कि आपने बताया कि आप लोगों के जो आइटम हैं वो यादगार आइटम है, जो मुसलसल लोग पसंद भी कर रहे हैं, लोग बुला बुला के सुनते हैं।
यादगार है, हाँ
ये जो है वक्तिया तौर पे कॉमेडी होती है।
बस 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 बस।
चलिए, आपने आइटम का जिक्र किया है तो मैं चाहता हूँ कि कुछ और आइटम जो आप हमारी ऑडियंस के लिए ज़रूर सुनाएं, क्योंकि आपके सभी आइटम यादगार हैं।
हाँ, तो अब हम मैं ये चाहता हूँ कि
जैसे एक गीत काफ़ी मशहूर हुआ था, ओले ओले।
ओले ओले से अच्छा, हाँ तो म्यूज़िक, अब अक्सर म्यूज़िक के प्रोग्रामों में हम म्यूज़िकल प्रोग्राम्स में जाते करते थे, तो बाज़ाब्ता तबला वगैरह म्यूज़िक, लाइव म्यूज़िक होती।
जी, बहुत ज़्यादा यादगार आइटम है।
तो मैं एक बार ऐसे ही बैठे, बार बार फरमाइश आ रही थी, अरे भाई वो ओले ओले सुनाओ, वो कुछ डांस करे, फिर आ भाई ओले ओले। तो मैं सोचा एज ए कॉमेडियन अपन, तो मैं सोचा भाई अगर ये गाने को, ये गीत को अगर मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स होते रहे, मुशायरा हो रहा है या कोई क्लासिकल प्रोग्राम हो रहा है या कोई कव्वाली हो रही है, तो लोग अगर जनूनी लोग होते सुनने वाले, वो लोग को नहीं मालूम कॉमेडी क्या है, मुशायरा क्या है, क्लासिकल, वो लोग कोई भी आर्टिस्ट रहो भाई ओले ओले हो। एक छोटी सी मिसाल देता हूँ मैं, जगजीत सिंह, जगजीत सिंह हमारे हिंदुस्तान बहुत नाक थे वो तो हिंदुस्तान की।
बिल्कुल
भाई जगजीत सिंह मुन्नी बदनाम हो गई कैसा सुनाएगा?
अच्छा,
तो चलो भाई मैं सोचा अगर जगजीत सिंह साहब, तो जगजीत सिंह साहब अपने अंदाज में मुन्नी बदनाम हो गई सुना रहे हैं। मुन्नी बदनाम हुए डार्लिंग तेरे लिए, मैं झंडो बाम हुई डार्लिंग तेरे लिए।
आहा,
मुन्नी बदनाम हुई डार्लिंग तेरे लिए।
क्या बात है,
अब जैसा अल्ताफ राजा था, तुम तो ठहरे परदेसी साथ क्या निभाओगे, सुबह पहली गाड़ी से घर को लौट जाओगे। अब बच्चे इसको बोलेंगे भाई मुन्नी बदनाम हो गई सुना, तो ये कैसे सुनेगा, मुन्नी बदनाम हुए डार्लिंग तेरे लिए, मैं झंडो मैं झंडो मैं झंडो बाम हुए
अच्छा, क्या बात, आहा,
डार्लिंग तेरे लिए।
क्या बात है।
अब हम लोग बैठे बैठे क्या करते थे, ये वो गाएंगा तो कैसे गाएंगा आएगा। और जैसा आप ओले ओले का जिक्र करें, वो ओरिजिनल कैसा आएगा ना, हम्म, और जब भी कोई लड़की देखूं मेरा दिल दीवाना बोले, ओले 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 ओले, गाऊं तराना यारा झूम झूम के होले होले ओले ओले ओले, ओरिजिनल।
तो जी जी बिल्कुल।
अब एक मुकाम पे कव्वाली हो रही बड़ी धमाल से, अब वो कव्वाली बोले भाई वो नहीं भाई कव्वाली वाली समझ में नहीं आती, ओले ओले होना।
अच्छा।
अब वो बेचारा कव्वाल परेशान, बोले नहीं ओले ओले नहीं तो पत्थर है। अब वो पत्थर के डर से मजबूरी के आलम में ओले ओले सुना रहा कव्वाल कैसा। जब भी कोई लड़की देखूं अजी, जब भी कोई लड़की देखूं मेरा दिल दीवाना बोले, ओले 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 आए हाय ओले ओले ओए होए ओले ओले आए हाय ओले ओले ओए होए ओले ओले ओए होए ओले ओले।
<laughs>
अब मुशायरा हो रहा, कवि सम्मेलन, वहाँ चले गए, बोले ओ शायरी वायरी समझ में आते, ओले ओले होना।
अच्छा।
तो हमारे शायर बड़े अदब से ओले ओले पढ़ेंगे, कैसे पढ़ेंगे? अर्ज क्या है,
इरशाद।
जब भी कोई लड़की देखूं मेरा दिल दीवाना बोले, ओले ओले ओले।
हाँ, वाह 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 वाह।
अब लोग वाह वाह चीखते, खाली समझ में नहीं आता।
हाँ
ये गाँव तराना यारा झूम झूम के हौले हौले ओले ओले वो मुशायरा।
क्या बात है।
अब कोई क्लासिकल प्रोग्राम चल रहा है, बड़े उस्ताद क्लासिकल के आए हुए अपनी क्लासिक म्यूजिक में मसरूफ़ है। वहाँ जाके बोले ओ भाई क्लासिकल, वही बेचारा मसरूफ़ है, पानी सा गमरे रे पानी सा पानी पानी सा गम रे पानी ए पानी पानी।
हाँ हाँ
वो स्टेज पे आदमी आके बोला अरे क्या पानी पानी बोल के बोर कर रहा भाई, पहले दो दिन में एक बार नल खुल रहा, हम लोग परेशान है, हैं? ओले ओले सुनाओ। तो वो पत्थर से डर के वो बोले अरे जब भी कोई लड़की देखूं रे दिल मेरा दीवाना बोले ओले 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 अम्मा बोले बाबा बोले जय आपा बोले बोले।
हाँ हाँ
अब कोई ढोलक का गीत चल रहा है, जैसा दखनी हमारा हैदराबादी अंदाज में घरों में शादी वलीमा के उसके बीच में रस्म की जो महफिल अक्सर दूल्हा दुल्हन के फूफी खाला वगैरह जो गाते वो लोग भी अपने, ये भी बहुत मशहूर है हमारा दखनी अंदाज़, हैदराबादी जो अंदाज़ है, हम अमेरिका वगैरह तो वहाँ पर आज भी वहाँ के लोग याद करते हैं।
बिल्कुल, ढोलक के गीत। जी जी।
ऑल इंडिया रेडियो पे वगैरह गीत बाज़ाब्ता आते थे, ढोलक पे गीत। तो ये ढोलक का गीत चल रहा है, यहाँ भी फरमाइश आ गई, हम्म, खाने आबाद दरबार मुबारक होए, खाने आबाद दरबार मुबारक होए, तुम सलामत रहो रहो जी मेरे हाजी पाशा, भाई आबाद भाभी मुबारक। आय हाय क्या उजाड़ पुराना गाना लेकर बैठे अम्मा को दूल्हे वाले रस्म लेकर आए, ओले ओले सुना बोल रहे थे।
अच्छा,
तो अब ये लोग ढोलक पे ओले ओले गा रहे हैं। हम्म, जब भी कोई लड़की देखूं दिल मेरा दीवाना बोले, जब भी कोई लड़की देखूं दिल मेरा दीवाना बोले, ओले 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 आए हाय ओले ओले ओए होए ओले। अब इनके साथ ज़ईफ़ औरतें रहते, बुढ़िया वो लोग भी गाते महफिलों में, देखो गाऊं तराना यारा झूम धूम के ओले ओले। तो ऐसे ऐसे आइटम बस चलते।
बहुत ज़बरदस्त।
अब वो दौर रहा नहीं जानी भाई, इतना मेहनत करने की आजकल ज़रूरत पड़ रही नहीं।
सही है, सही है,
वैसे एक नाम हो गया the great Indian laughter challenge के बाद, तो बस आया था आर्टिस्ट, एक सेलिब्रिटी आया था बोल के, उन लोग के पास एक रिकॉर्ड रहता था, सेमीफाइनलिस्ट है।
सही है।
मगर हमको, हम खुद चाहते हैं कि शौक़ है, कुछ हंसाएंगे, कुछ मेहनत करेंगे लोगों को, नाज़रीन को, सामीन को, लेकिन वो हो रहा नहीं, सुनने वाले हैं नहीं आजकल। वैसे उतनी मेहनत करने की ज़रूरत पड़ रही नहीं, और कट टू कट जोक्स हो गए।
नहीं, लेकिन शाह भाई देखिए, जिस तरह आपने अभी जिक्र किया लाफ्टर चैलेंज के बाद इतने सारे कॉमेडियंस हमारे, यानी हिंदुस्तान भर से पचास थे, जिसमें दस कॉमेडियन हैदराबाद से गए। लेकिन अभी हम जो देखते हैं, इतनी ज़रख़ेज़ सरज़मीन थी हैदराबाद की, लेकिन धीरे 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 ख़त्म होते जा रहे हैं। कॉमेडियंस कहाँ हैं? बिल्कुल कम। अभी आजकल नौजवानों में भी वो शौक़ नहीं रहा, या फिर क्या वजह है कि आजकल नौजवान कॉमेडी की तरफ नहीं आ रहे हैं, स्टैंड अप की तरफ नहीं आ रहे हैं?
नहीं नहीं शौक़ नहीं रहा, नहीं नहीं, आज वो फिर से क्या हो रहा, लोग ऊब गए। ऊब जाना समझते होंगे आप ये चैनल से।
जी।
अब थोड़े दिन के बाद देखो, अब ये मोबाइल से भी लोग ऊब जाएंगे, कितना देखेंगे यार। तो फिर से ये स्टेज ऐसी चीज़ है भाई, उससे बहुत रिलैक्स होता आदमी।
ज़हनी सुकून मिलता, म्यूज़िक हो या ड्रामा हो या कॉमेडी हो। तो घरों में लोग तब गए, आउटिंग नहीं मिल रही लोगों को, समझे ना आप? मैं मीडियम बात बोल रहा हूँ आपको। वैसे लोग आते बाहर घूमने फिरने, जॉब के बाद वगैरह, फैमिलीज है, कपल्स है वगैरह, लेकिन ये जो बाज़ाब्ता घरों में जो औरतें बंद रहती, वो किचन है बस बच्चे हैं, किचन है बच्चे, तो अक्सर मैं देखा वो लोग ऊब जाते एक। तो वो लोग के लिए मैं ये चाहता हूँ कि बोलना नहीं बोलना मालूम नहीं, हमारी हुकूमत को चाहिए वो कि एंटरटेन, पब्लिक के एंटरटेन के लिए ऐसे शोज़ अरेंज करें।
नहीं, लेकिन बात यहाँ पर ख़त्म नहीं होती शाह भाई। आप बताते हैं कि स्टेज कभी ख़त्म होने वाली चीज़ नहीं है, क्योंकि लोग एंटरटेनमेंट के लिए स्टेज का ज़रिया ढूंढते हैं, बाइटिंग, बिल्कुल।
आउटिंग, बाहर आना, घूमना।
लेकिन जब आर्टिस्ट ही नहीं है, जैसा स्टैंड अप कॉमेडी करने वाले आप नौजवानों में कितने आए हैं अब बताइए। जिस तरह 2005 की बात हम करें, लाफ्टर चैलेंज में 10 हमारे कॉमेडियंस गए थे, लेकिन उसके बाद हम जो देखते हैं, लेकिन स्टैंड अप कॉमेडी में बहुत कम लोग आ रहे हैं या फिर नौजवान आना नहीं चाहते हैं, क्या वजह है?
नहीं नहीं भाई, मौका, यानी मैं क्या बोल रहा हूँ आपको, आजकल महंगाई बढ़ गई एक तो मौका मिलेगा तो मैं नए जूनियर को मैं सपोर्ट करूँगा तो वही आएगा ना, उसको उतना पेमेंट मिलेगा नहीं। खुली बात बता रहा हूँ आपको मैं। जब कोई अगर आ रहा उसका पॉकेट मनी, उसका खर्च, क्यों मेहनत करेंगे उन्होंने? अगर मौका देते रहेंगे, हुकूमत मौका दे रही है या ऑडियंस मौका दे रही है, स्टेज शो धमाल से चल रहे हैं, तो फिर हम न्यू जनरेशन, न्यू आर्टिस्ट को जो है प्रमोट कर सकते हैं।
ओके।
वो सीनियर आर्टिस्टों की भी जिम्मेदारी होती, कला भवन जैसा हमारे गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट वगैरह लोग की, मगर वो हो नहीं रहा है।
अच्छा, अगर कोई नौजवान स्टैंड अप कॉमेडी को अपना कैरियर चुनना चाहता है, उसके लिए क्या मैसेज देना चाहेंगे वो बताइए।
मैसेज भाई, मेहनत करना है एक तो, दूसरा वल्गैरिटी नहीं चाहिए, क्योंकि जो चीज़ ओरिजिनल है वो ओरिजिनल है। अदब की जो चीज़ है, लिहाज अदब बड़े छोटों का, वो तो कायम है और वो ओरिजिनल चीज़ है। ये चीज़ें ज़्यादा दिन चलने वाली नहीं है और रहने वाली नहीं है। ये ओरिजिनल स्टेज, अब नाटक जो होता ना ओरिजिनल होता हो, ये स्टेज का जो आर्ट है ये भी ओरिजिनल है, ओरिजिनल ओरिजिनल ही होता।
सही बात।
अब देखो आप कितना सुकून मिलता स्टेज पे, एक स्टोरी होती, फनकार आर्टिस्ट जो पेश करता कुछ भी, तो इसके पीछे एक स्टोरी होती, वो स्टोरी सुनने वालों के लिए जहनी वही है बस। उसको खाना नहीं मिलता, सुनने वालों को कुछ नहीं, लेकिन जहनी सुकून के लिए एक है। फिर अब laughter is the best medicine, आप बोले जैसा, जितना आदमी हंसेगा, बाज़ाब्ता लाफिंग क्लब वगैरह खुल रहे ना जी, तो क्या है उसमें बोलो आप।
चलिए, वक्त इस बात की इजाज़त नहीं देता कि हम और भी मज़ीद बातें करें। आ, हम रुखसत लेने से पहले, विदा लेने से पहले आपको शाहकार आइटम हो जाए पाया पाया, उसकी झलक जिससे आपकी शिनाख्त है।
अच्छा, The great India laughter challenge में पाया पाया मैं सुना के कामयाबी हासिल करा था। खैर लंबी कहानी है वो, कि वक्त का तकाजा है, इसलिए मैं छोटा सा वो कैसे सुना था।
जी। जी बिल्कुल।
<clears throat> एक क़व्वाल गुज़रे, उनसे कहा गया कि भाई आप बड़े महान क़व्वाल हैं, पाए के ताल्लुक़ से कुछ क़व्वाली सुना दें। बड़ा मशहूर हुआ है, आज भी चल रहा है यूट्यूब वगैरह पे।
बेशक।
वो पाए के ताल्लुक़ से <clears throat> पाया पाया आ, आ, पाया मियाँ पाया हुजूर पाया, रोटी पे रोटी बीच में पाया, रख रख के खाने में मजा आया, पाया आ, आ, पाया, यह पाया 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 मियाँ, ये है वो पाया जिसे मैंने बड़ी मुश्किल से गलाया। जब क्लिंटन मियाँ, जब क्लिंटन अमेरिका से हिंदुस्तान आया, दिल्ली में बैठकर हैदराबाद का पाया मंगाया। क्लिंटन को नाश्ते में जब हैदराबाद का पाया खिलाया, तो क्लिंटन अमेरिका जाते जाते जहाज में उछल उछल के गाया, ये है पाया पाया, यह है पाया पाया, यह है पाया मियाँ पाया।
हाँ हाँ
क्लिंटन ने पाया खाया, ये देखकर जॉर्ज डब्ल्यू बुश हिंदुस्तान आया। दिल्ली में बैठकर बुश ने पाया मंगाया। बुश को जब पाया खिलाया उसको मज़ा आया, फिर मंगाया, फिर खाया, फिर मंगाया, फिर खाया, फिर मंगाया, फिर खाया। अमेरिका जाकर हॉस्पिटल में तीन ग्लूकोज चढ़ाया। यह है पाया पाया, यह है पाया मियाँ पाया। एक अंग्रेज हैदराबाद देखने आया, देखते देखते मेरी होटल के सामने आया, मुझसे कहने लगा कि अजीज़ मियाँ ये चार मीनार किसने बनाया? तो मैंने कहा ये चार मीनार कुली कुतुब शाह ने बनाया। अंग्रेज़ कहने लगा कुली कुतुब शाह ने ये चार मीनार कब बनाया? तो मैंने कहा 400 साल पहले बनाया। अंग्रेज़ हैरान हुआ, परेशान हुआ, मुझसे कहने लगा कि 400 साल से ये चार मीनार कैसे खड़ा है? तो मैंने कहा अरे वो अक्ल के अंधे, गौर से नीचे देख, इसका मजबूत है पाया, ये है पाया, पाया, ये है पाया पाया, ये है पाया।
क्या बात है, क्या बात है, क्या बात <laughs> क्या बात है।
उसे बहुत लंबा है पाया। तो ये आइटम सुना के हमारे सिद्धू साहब, नवजोत सिंह सिद्धू साहब, शेखर सुमन साहब बहुत इंजॉय करें।
सही बात है,
उसमें हमको कामयाबी मिली थी, सेमीफाइनल तक गए थे।
बेशक बेशक। चलिए, तो बहरहाल शाह भाई, Shabuddin साहब, आप आए, इतना वक्त दिया और बहुत सारे आइटम आपने सुनाए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो नाजरीन, आज के लिए इतना ही। ऐसे ही ताबिंदा सितारों के साथ आपकी और हमारी मुलाकात होगी। आप अपने दोस्त और होस्ट के बी जानी को इजाज़त दीजिए।
Adab Hyderabad.